Hello friends, welcome to Knowledge Seekers guys. तो जैसे कि कल आपने देखा ही होगा गाइस कि Rtmnu ने ATKT और बैकलॉग एग्जामिनेशंस के ऊपर फाइनली अपडेट दे दिया है और इसमें आपको डेट्स भी पता चल गई होगी कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो कब से स्टार्ट होने वाली है। तो गाइस कल रात को मैंने जो वीडियो डाला था तो जिसमें सब कुछ है गाइस वो ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं किया गया था। तो इस वीडियो में मैं ट्राई करूँगा कि इस नोटिस में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है गाइस वो सारे क्लियर हो जाए। इसके अलावा गाइस आपने जो कमेंट किए थे तो उसका भी मैं आंसर वीडियो के बीच बीच में देते रहूँगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि जितनी भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूँ वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाए। तो देखिए गाइस, फर्स्ट पॉइंट में यही बोला है कि पदवी पूर्व सर्व सत्र व वार्षिक अभ्यासक्रमामध्ये अनुत्तीर्ण मतलब बैकलॉग स्टूडेंट्स आपकी जो प्रैक्टिकल असाइनमेंट वर्कशॉप प्रोजेक्ट वगैरह की जो एग्ज़ाम है गाइस वो आपकी 28 दिसंबर से लेके तो 2 जनवरी के बीच में होने वाली है। और ये जो एग्ज़ाम है गाइस वो ऑनलाइन ऑफलाइन या फिर मिक्स मोड में हो सकती है। अब जैसे ही आप ये सुनते हो ऑनलाइन ऑफलाइन और मिक्स मोड तो आपके मन में ये डाउट आता है कि ये कौन डिसाइड करेगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो ऑफलाइन होने वाली है या फिर ऑनलाइन होने वाली है या फिर मिक्स मोड में होने वाली है। तो देखिए गाइज, मैं आपको डायरेक्टली बता देना चाहता हूँ कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन ऑफलाइन या फिर मिक्स मोड वो कैसे होती है वो आपका जो कॉलेज है वो डिसाइड करने वाला है। तो ये सब कुछ डिपेंड है गाइज आपके कॉलेज पे कि आपकी जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन होने वाली है या फिर ऑफलाइन होने वाली है या फिर मिक्स मोड में होने वाली है। तो आपका जो कॉलेज है गाइज वो आपको अपडेट करता रहेगा इसके बारे में। नेक्स्ट पॉइंट है गाइज, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें क्लियरली लिखा है उपरोक्त विद्यार्थ्यांच्या लेखी परीक्षा मतलब जो आपकी थ्योरी एग्ज़ाम है वो 28 दिसंबर से लेके तो 20 जनवरी तक होने वाली है। इसमें जो आपकी एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन ऑफलाइन या फिर मिक्स मोड में ली जाएगी ऐसा बोला है और ये डिसाइड करेगा आपका कॉलेज, ठीक है। इसके अलावा गाइज इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट में ये बोला गया है गाइज, ऑनलाइन पद्धतीने घेत्यावेळी त्यामध्ये एम सी क्यू पद्धत मतलब बहुपर्याय, match the pair, fill in the blanks, answer in one sentence और वन वर्ड्स या प्रकाराचे प्रश्नाद्वारे एक्झाम स्कीम, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशननुसार पूर्ण अभ्यासक्रमावर आधारित परीक्षा घ्यावी। मतलब आपकी जब एग्ज़ाम होगी गाइस, अगर ऑनलाइन एग्ज़ाम होती है तो आपको अपने क्वेश्चन पेपर में MCQ, match the pair, fill in the blanks, answer in one sentence ऐसे क्वेश्चन भी देखने को आपको मिल सकते हैं। विद्यापीठाच्या प्रचलित पद्धतीने गूगल फॉर्मवर प्रश्न देऊन परीक्षा घेता येईल और मोस्ट प्रॉबेबली आपकी जो एग्ज़ाम है वो मे बी गूगल फॉर्म पे भी हो सकती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात आपके लिए हो सकती है। बट इसके अलावा इसमें ये भी बोला है गाइस कि अगर आपकी जो एग्ज़ाम है वो एमसीक्यू फॉर्मेट में होती है तो आपको ऑप्शंस नहीं दिए जाएंगे, जितने भी क्वेश्चन रहेंगे आपको सारे क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। तो आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा, आपको जितने क्वेश्चन मिलेंगे वो सारे क्वेश्चंस आपको सॉल्व करना पड़ेगा। अब देखिए गाइस जो फोर्थ पॉइंट है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या बोला गया है कि जो अभी जो फॉर्मेट है गाइस वो काफ़ी नया है। इसके पहले जो एग्ज़ाम होती थी वो थ्योरी बेसिस पे होती थी और नॉर्मली होती थी, बट इस साल ड्यू टू कोरोना आपकी जो एग्ज़ाम का जो फॉर्मेट है वो काफ़ी अलग है। तो इसके लिए गाइस इसमें सीधा सीधा बोला है कि जो स्टूडेंट्स है गाइस उनके अंदर जागरूकता निर्माण की जाएगी। मतलब आपका जो कॉलेज है गाइस वो आपको कांटेक्ट करेगा या फिर आपकी जो मीटिंग्स गूगल मीट वगैरह होगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि आपकी जो एग्ज़ाम है कैसे होने वाली है, कैसा पैटर्न उसमें रहने वाला है, कैसे क्वेश्चन आने वाले है, वो भी मे भी आपको बताया जा सकता है। और इसके ऊपर गाइस अगर मेरे को कोई भी अपडेट मिलता है तो मैं भी आपको डेली अपडेट करते रहूँगा, ठीक है। नेक्स्ट है गाइस इसमें और यहाँ पे देखिए point number six, point number seven और पॉइंट नंबर एट में स्पेसिफिक कोर्सेज़ के बारे में बताया गया है। तो आपने कमेंट सेक्शन में आपने बोला था गाइस कि बीबीए के बारे में कुछ नहीं बताया, इंजीनियरिंग के बारे में कुछ मेंशन नहीं है। तो देखिए गाइस ये जो सर्कुलर है वो सारे कोर्सेज़ के लिए है और यहाँ पे जो स्पेसिफिक कोर्सेज मेंशन की है तो उनके लिए कुछ अलग से रूल्स है, इसलिए वहाँ पे स्पेसिफिक मेंशन किया है। ऐसा तो नहीं हो सकता है कि जितने कोर्सेज है वो सभी कोर्सेज़ के नाम यहाँ पे लिए जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे कोर्सेज होते हैं। तो ऐसा मत समझिए कि आपके कोर्स का नाम नहीं है तो ये जो लेटर है वो आपके लिए नहीं है, ये लेटर सारे बैकलॉग स्टूडेंट्स के लिए है। तो वैसा ही समझिए और कॉमन सेंस का यूज़ करिए कि जो जो लेटर है वो सारे बैकलॉग स्टूडेंट्स के लिए है। और यहाँ पे जो स्पेसिफिक नेम लिखे हैं गाइस उनके लिए थोड़े जो रूल्स है वो मे बी चेंजेस होंगे, इसलिए यहाँ पे कुछ लिखा है, ठीक है। तो बी वोकेशनल अभ्यास क्रमांक अभ्यासक्रम काही महाविद्यालयांच्या परीक्षा ह्या एक सत्र मागे सुरू असून त्यामध्ये सदर अभ्यासक्रमांकांची परीक्षा या महाविद्यालयांनी ऑफलाईन, ऑनलाईन किंवा मिक्स मोडने आपल्या स्तरावर घ्यावा व त्यांचे गुण ऑनलाईन पद्धतीने दोन दिवसात परीक्षा दिवस वगळून विद्यापीठाकडे सादर करावे। तो गाइस बी वोकेशनल के जितने भी स्टूडेंट हैं गाइस ये ध्यान से एक बार और पढ़ लेना और आपके कॉलेज में एक बार कांटेक्ट कर लेना, तो आपकी जो एग्ज़ाम है वो भी ऑनलाइन, ऑफलाइन और मिक्स मोड में ही होने वाली है। त्याचप्रमाणे B P E first year, B A mass communication first year, master of labour studies first year या परीक्षा महाविद्यालयांनी ऑफलाईन, ऑनलाईन किंवा मिक्स मोडने आपल्या स्तरावर घ्यावे व त्यांचे गुण ऑनलाईन पद्धतीने दोन दिवसात परीक्षाच्या दिवस वगळून विद्यापीठाकडे सादर करावे। तो इनके लिए भी सेम ही है। बट जो बी ए एडिशनल और श्रेणी सुधार के विद्यार्थी है गाइस उनकी जो एग्ज़ाम है वो हिवाळी ट्वेंटी ट्वेंटी परीक्षा सोबत घेण्यात यावी। मतलब इसमें बोला है जो बी ए एडिशनल के स्टूडेंट है और जो परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट के जो स्टूडेंट है तो उनकी जो एग्ज़ाम है गाइस वो विंटर एग्ज़ाम, जब विंटर एग्ज़ाम का नोटिस आएगा तो उस विंटर एग्ज़ाम के साथ आपकी जो एग्ज़ाम है गाइस वो ली जाएगी। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे लगा है गाइस वो है नाइन्थ नंबर का पॉइंट। इसमें क्लियरली लिखा है अंतिम वर्ष सत्राच्या अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण मतलब जो फेल हुआ है, जो बैकलॉग है, तो उनकी जो एग्ज़ाम है गाइस वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के थ्रू होने वाली है, जिनमें आपको एक घंटा मिलेगा, जिसमें आपको 50 क्वेश्चंस मिलेंगे। 50 में से आपको 25 क्वेश्चन ही सॉल्व करना पड़ेगा और अगर आपका एक क्वेश्चन भी राइट होता है तो आपको 2 मार्क्स दिए जाएंगे। तो ये काफ़ी अच्छा पैटर्न है गाइस उन स्टूडेंट्स के लिए। तो इसमें पास होना थोड़ा ईजी रहता है क्योंकि 50 क्वेश्चंस मिलते हैं जिसमें से 25 सॉल्व कर सकते हो, उसके ज़्यादा भी सॉल्व आप कर सकते हो। और इसमें अगर आपके 10-12 भी राइट हो जाते हैं तो आपको 24 या फिर 20 के अबव मार्क्स ईजिली मिल जाएंगे, ठीक है। जो टेंथ पॉइंट है गाइस इसमें बोला गया है कि लॉकडाउन लगने से पहले जो एग्ज़ाम सतरा तारीख सतरा तीन दो हज़ार बीस रोजीपासून होते ते पेपर संबंधित विद्यार्थ्यां विद्यार्थी महाविद्यालय स्तरावर त्यांची परीक्षा देतील। मतलब गाइस जो एग्ज़ाम सेवनटीन पॉइंट थ्री को शुरू होने वाले थे तो उनकी जो एग्ज़ाम है गाइस अभी कॉलेज लेवल पे होने वाली थी और वो कौन से एग्ज़ाम थे, वो कौन से कोर्सेज थे, तो वो भी यहाँ पे टाइम टेबल फॉर्मेट में मेंशन किए गए। तो ये जो एग्ज़ाम है गाइस वो भी कॉलेज लेवल पे ऑनलाइन, ऑफलाइन या फिर मिक्स मोड में होने वाले हैं, ठीक है। इसकी इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए होगी तो आप अपने कॉलेज में गाइस पूछ सकते हैं, वो भी आपको अपडेट करते रहेंगे और आगे जाके गाइस आपको और भी अपडेट्स मिलते रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा गाइस जो यहाँ पे और भी इंफॉर्मेशन मिला है, तसेच जे विद्यार्थी अंतिम सत्र उन्हाळी ट्वेंटी ट्वेंटी परीक्षेचे पात्र होते परंतु ऑनलाईन मल्टिपल चॉईस क्वेश्चन ज्यामध्ये पद्धतीने त्यांचे गुण प्राप्त झाले नाही त्याचमुळे त्यांचे अनुपस्थिती दर्शवले आले अशा विद्यार्थ्यांच्या महाविद्यालयांना संपर्क करून। तो इसमें क्या लिखा है गाइस, जो अभी समर ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जाम हुई थी ऑनलाइन मेथड से, उसमें जो स्टूडेंट गाइस एब्सेंट दिखाए गए या फिर उनको अच्छे मार्क्स नहीं मिले तो उनकी जो एग्ज़ाम है गाइस वो भी अभी कॉलेज लेवल पे हो सकती है। अगर आप भी उनमें से ही एक स्टूडेंट हो गाइस तो आप अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट कीजिए, उनसे बात करिए, तो आपकी जो एग्ज़ाम है गाइस वो भी कंडक्ट की जाएगी, ठीक है। फिर नेक्स्ट है गाइस यहाँ पे अंतिम वर्ष सत्र व्यतिरिक्त ज्या विद्यार्थ्यांना उन्हाळी दोन हजार वीसच्या पदवीकरित त्यांचे इतर सत्रांचे अनुत्तीर्ण विषयांची लेखी व प्रॅक्टिकल असाइनमेंट वर्कशॉप परीक्षा ही महाविद्यालय स्तरावर त्यांच्या प्राचार्य विद्यापीठाच्या विभागाच्या विभागप्रमुख यांनी त्यांच्या स्तरावर ऑनलाईन, ऑफलाईन किंवा मिक्स मोड घेतली होती, परंतु काही विद्यार्थ्यांना निकालमध्ये काही कारणास्तव अनुपस्थिती असल्या अशा विद्यार्थ्यांना परीक्षा उपरोक्तप्रमाणे घेऊन त्यांचे गुण दोन दिवसात। तो इसमें यही लिखा है गाइस कि अभी जिनकी मतलब नॉन फाइनल ईयर स्टूडेंट्स की अगर एग्ज़ाम ली गई थी ऑनलाइन, ऑफलाइन या फिर मिक्स मोड के थ्रू, तो अगर वो सेटिस्फाई नहीं है गाइस उनके रिजल्ट्स के इससे, तो वो भी एग्ज़ाम दे सकते हैं और उनके जो गुण है गाइस वो भी दो दिन के अंदर अंदर यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे उनको कॉलेज को ट्रांसफ़र कर देना है, ठीक है। तो यही है गाइस इस नोटिस में। तो होप करता हूँ गाइज़ आपको सब कुछ समझ गया होगा। अगर इसके अलावा भी गाइज़ आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर लीजिए। और इसके अलावा और भी इस पर अपडेट्स आते रहेंगे, जैसे न्यूज़पेपर में आर्टिकल आएंगे तो और भी गाइज़ आपको क्लियरली हमें देखने को मिल जाएगा, तो उसके भी अपडेट्स मैं आपको ज़रूर देते रहूँगा। और गाइज़ जब भी आप कमेंट करते हो तो देखिए जैसे मैंने आपके कमेंट्स पढ़े, मैंने भी देखा कि इसमें ऐसा ऐसा बोला कि बी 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 ए के बारे में नहीं बताया गया है, इंजीनियरिंग के बारे में नहीं बताया गया है। तो देखिए गाइज़ ये जो नोटिस है वो सभी के लिए था, जो स्पेसिफिक कोर्सेज मेंशन किए किए हैं गाइज़ वो काफ़ी स्पेशल कोर्सेज है तो इसलिए मेंशन किए गए थे। बाकी के जितने भी कोर्सेज है गाइज़ उनके लिए भी ये लेटर है। तो आपकी जो बैकलॉग एग्जामिनेशन है, जो सबसे इंपॉर्टेंट डेट है गाइज़ वो है ट्वेंटी एट से लेके तो बीस जनवरी तक आपकी जो एग्ज़ाम है वो होने वाली है। और आपका जो कॉलेज है गाइज़ वो भी आपको ज़रूर अपडेट कर देगा और इसका जो टाइम टेबल है वो भी जल्दी ही यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आ जाएगा और आपके जो कॉलेज है वो भी आपको टाइम टेबल दे दे देगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आपके स्पेसिफिक सब्जेक्ट की जो एग्ज़ाम है वो कब है और कब से आपको एग्ज़ाम देना शुरू करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस, होप सो आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो ज़रूर सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशंस के थ्रू अपडेट्स मिलते रहे।